हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHEN RECIPES में आप सभी का स्वागत है और आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ राजस्थान की स्पेशल हल्दी की सब्जी। आज हम कच्ची हल्दी की सब्जी बनाने जा रहे हैं जो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और इसे बनाना तो बहुत ही आसान है। और फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से कच्ची हल्दी की सब्जी बनाएंगे तो बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। जैसे आप मटर पनीर की सब्जी बना करके खाते हैं, सेम टू सेम वैसी ही ये सब्जी बन करके तैयार होगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखते रहिए ताकि आप भी ऐसी ही स्वादिष्ट और सेहत से भरपूर ये सब्जी बना करके तैयार कर सकें। तो चलिए बिना ज़्यादा देर किए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। कच्ची हल्दी की सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है ये कच्ची हल्दी। ये अदरक की टाइप की होती है, अदरक जैसी होती है वैसी ही ये दिखती है कच्ची हल्दी। 300 ग्राम के करीब मैंने यहाँ पर कच्ची हल्दी ली है जिसे हम अब अच्छे से पील ऑफ कर लेंगे। यहाँ मैं इसे चाकू की मदद से पील ऑफ कर रही हूँ। आप चाहें तो पील ऑफ करते टाइम हाथों में ग्लव्स भी पहन सकते हैं जिससे आपके हाथ पीले ना हो। हल्दी को आपको कट नहीं करना है, सिर्फ पील ऑफ करना है, क्योंकि बाद में आपको इसे कद्दूकस भी करना होगा। अगर आप इसे छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे तो आपको कद्दूकस करने में दिक्कत आ सकती है, इसलिए आपको इसे बड़े साइज़ में रखते हुए साइड के पीसेस आप हटा सकते हैं और पील ऑफ कर लेना है। इस तरह से हम सभी हल्दी को पील ऑफ कर लेंगे। सभी हल्दी को हमने एकदम अच्छे से पील ऑफ कर लिया है और अब हम इसे कद्दूकस कर लेंगे। हमें एकदम मोटे साइज़ में इसे कद्दूकस नहीं करना है, इसे हमें बारीक साइज़ में कद्दूकस करना है। और आप देख सकते हैं इस तरह से हम पूरी हल्दी को कद्दूकस कर लेंगे। दोस्तों, ये कच्ची हल्दी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसमें काफ़ी गुण पाए जाते हैं, इसमें कैंसर से लड़ने के गुण पाए जाते हैं। साथ ही अगर आपको कोई किसी चोट लग जाए और आपको सूजन आ रखा है तो उसके सूजन को भी दूर करती है और जो गठिया रोग होता है उसमें जो दर्द होता है जोड़ों का उसको भी दूर करती है। बहुत ज़्यादा लाभकारी है, आपके जोड़ों के दर्द को भी दूर करेगी। साथ ही अगर आपको शुगर की प्रॉब्लम है तो भी आप इस कच्ची हल्दी का सेवन कर सकते हैं, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त होगा। और ये शरीर के इम्यून सिस्टम को बढ़ाती है, मजबूत करती है, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, वजन घटाने में भी मदद करती है ये हल्दी। साथ ही कच्ची हल्दी हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, स्किन को चमकदार बनाती है, सेहतमंद बनाती है। और कच्ची हल्दी की बनी चाय भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है। तो फ्रेंड्स, ऑल ओवर आप देख सकते हैं कच्ची हल्दी में बहुत ज़्यादा गुण है जो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। तो आपको इसे अपनी डेली डाइट में जरूर शामिल करना चाहिए। खास करके सर्दियों में इसे आप जरूर बना करके खाइए, क्योंकि जो हल्दी होती है उसकी तासीर है वो गर्म होती है, इसलिए आप इसे सर्दियों में खाएंगे तो आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगी। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं पूरी हल्दी को हमने एकदम अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और अब हम इसे साइड में रख देते हैं और आगे की प्रोसेस करते हैं। यहाँ मैंने गैस पर एक कढ़ाई ली है और इसमें हम ऐड करेंगे देसी घी। 300 ग्राम हमने कच्ची हल्दी ली थी तो मैं इसमें 200 ग्राम देसी घी ऐड कर रही हूँ। देसी घी में ये सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी और सेहत से भरपूर ये सब्जी बन करके तैयार होगी। कच्ची हल्दी की सब्जी देसी घी में ही बनती है और तभी इसका असली टेस्ट आता है। घी एकदम अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच जीरा।
इसी के साथ हम इसमें एक तेज़पात भी ऐड कर लेंगे। दो टुकड़ों में तोड़ करके मैं इसमें तेज़पात डाल रही हूँ। जीरे के अच्छे से चटक जाने के साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच दरदरा कूटा हुआ लहसुन। लहसुन को मैंने खलबत्ते में कूट लिया है और आप देख सकते हैं इस तरह का मोटा मोटा कूट के रखा है। लहसुन का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। लहसुन को भी हम इसमें डाल लेंगे और हल्का भून लेंगे। दोस्तों, अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। लहसुन को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे अदरक और हल्दी। अदरक को भी मैंने हल्दी के साथ ही कद्दूकस कर लिया था। लगभग दो इंच का टुकड़ा मैंने अदरक का लिया था, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया था। इसे भी हम इसमें डाल देंगे घी में। साथ ही हम इसमें कद्दूकस की हुई हल्दी भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को हम हल्दी को एकदम अच्छे से फ्राई कर लेंगे इस घी में। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखते हुए इसे हमें इस तरह से लगातार चलाते हुए पका लेना है। दोस्तों, जो ये कच्ची हल्दी की सब्ज़ी होती है, हमें सर्दियों में ज़रूर बना करके खानी चाहिए। ये इम्यूनिटी पावर को बूस्ट करती है, साथ ही किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन से लड़ने में भी मदद करती है। लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इस हल्दी को लगभग पंद्रह मिनट तक पका लिया है और आप इस हल्दी का टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम अच्छे से भून गई है और इसका कलर भी हल्का चेंज हो गया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप करके लिया है। आपको जो भी आप इसमें सब्ज़ी डालें तो वो इस तरह से डालने की एकदम बारीक चॉप करनी है ताकि वो अलग से ना दिखे और इसी में अच्छे से मिक्स हो जाए। प्याज को भी हम हल्दी के साथ अच्छे से भून लेंगे। दोस्तों, इस सब्ज़ी को बनाने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है इस तरीके से। एकदम देसी स्टाइल में मैं इसे बना रही हूँ और बिल्कुल भी कड़वी नहीं बनेगी, एकदम मटर पनीर जैसी ये सब्ज़ी बन करके तैयार होगी। प्याज डालने के बाद इसे हमने लगभग दो मिनट तक अच्छे से भून लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन हरी मिर्चें, जिसे मैंने एकदम बारीक चॉप करके लिया है। हरी मिर्च और प्याज को हम कुछ देर तक भून लेंगे और कुछ देर तक भून लेने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। मैंने यहाँ पर तीन टमाटर को एकदम बारीक चॉप करके लिया है। आप देख सकते हैं एकदम ग्रेवी टाइप में हो गया है, लेकिन मैंने इसे मिक्सर में नहीं चलाया है, चॉपर में ही मैश किया है। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। इसमें आप चाहें तो टमाटर को क्यूब्स में कट करके भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इस तरह से डाला है जिससे इसका अच्छा टेस्ट आएगा और सब्ज़ी एकदम बढ़िया बन करके तैयार होगी। टमाटर की प्योरी को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई मसाले। एकदम सिंपल मसाले हम इसमें डालेंगे, कोई खास मसाला इसमें हमें नहीं डालना है। दो चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे, दो चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे, साथ ही हम इसमें one and half table spoon नमक ऐड कर लेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद इसे हम ढक करके पकाएँगे। मैं इसे लगभग दो से तीन मिनट के लिए ढक करके पका रही हूँ। गैस की फ्लेम को हमें लो टू मीडियम ही रखना है। कुछ देर तक पका लेने के बाद प्लेट को हम हटा लेंगे और आप देख पाएँगे कि मसाले एकदम अच्छे से पक गए हैं। मसालों ने घी छोड़ दिया है। घी जो है वो ऊपर की तरफ़ आ रहा है और अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। मैं इसमें लगभग 200 ग्राम के करीब दही ऐड कर रही हूँ। 300 ग्राम हमने कच्ची हल्दी ली थी तो आपको 200 ग्राम इसमें दही ऐड करना है और ध्यान रहे आपको दही एकदम खट्टा ऐड नहीं करना है, एकदम Fresh दही लिया है मैंने यहाँ पर।
और दही डालने के बाद आपको इसे इस तरह से लगातार चलाते रहना है, वरना दही फट जाएगा और आपकी सब्ज़ी ख़राब हो जाएगी। तो आपको दही डालने के बाद इस तरह से इसे लगातार चलाते रहना है। फ्लेम को हमें फुल कर देना है और इसे हम तब तक चलाते रहेंगे, लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए, तब तक हम इसे इस तरह से लगातार चलाते हुए पका लेंगे। कुछ देर के बाद आप देख पाएंगे कि इसमें उबाल आ गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे मटर। जितनी आपने हल्दी ली थी, कच्ची हल्दी ली थी, उतने ही क्वांटिटी में आपको मटर लेनी है। 300 ग्राम हमने हल्दी ली थी तो 300 ग्राम मैं इसमें कच्ची मटर ऐड कर रही हूँ, जो बहुत अच्छा टेस्ट देगी सब्जी में। दोस्तों ये मटर भी हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसमें काफ़ी गुण पाए जाते हैं। ये हमारे मोटापे को दूर करती है, वजन कम करने में मदद करती है, साथ ही दिल की प्रॉब्लम्स के लिए, हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभकारी है। गर्भवती महिलाओं के लिए भी बहुत ज़्यादा लाभकारी है। तो आपको इसे ज़रूर सेवन करना चाहिए। अगर आप इसे डेली डाइट में शामिल कर लेते हैं, रोज़ आप इसका सेवन करते हैं, तो आपको कैंसर जैसी बड़ी बीमारी से लड़ने में भी मदद करती है। तो आपके लिए मटर बहुत ज़्यादा लाभकारी है, आपको इसे ज़रूर खाना चाहिए। मटर को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढक करके कुछ देर के लिए और पका लेते हैं, जिससे मटर जो है वो एकदम अच्छे से पक जाए। और कुछ देर तक पका लेने के बाद लगभग दो से तीन मिनट तक हमने इसे पका लिया है। मटर एकदम अच्छे से पक गई है और अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, वरना आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। आपके पास है तो आप इसे डाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर काजू और किशमिश डाले हैं, जो बहुत अच्छा टेस्ट देंगे इस सब्जी में, एकदम शाही टेस्ट देंगे। इस तरह से बनाई गई ये कच्ची हल्दी की सब्जी कोई कह नहीं सकेगा कि ये कच्ची हल्दी की सब्जी है, इतनी ज़्यादा टेस्टी बन करके तैयार होगी। देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा सभी के। तो ड्राई फ्रूट्स को हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे कुछ देर के लिए और ढक करके पका लेते हैं। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये घी ना छोड़ दे। लगभग दो से तीन मिनट के बाद प्लेट को हम हटा लेंगे और आप देख पाएंगे कि सब्जी ने एकदम अच्छे से घी छोड़ दिया है और कितनी बढ़िया डिलीशियस सब्जी बनकर के तैयार हुई है। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। और अब हम इसमें लास्ट में ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, जो इस सब्जी में एकदम तरोताज़ा और एकदम फ्रेश फ्लेवर देगा। इसे हम इस सब्जी में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये लीजिए दोस्तों, ये सब्जी हमारी बन करके तैयार हो गई है। कच्ची हल्दी की सब्जी एकदम टेस्टी और डिलीशियस सब्जी बनी है। आप इसे एक बार जरूर ट्राई कर कर देखिएगा, यकीन मानिए आपको और आपके परिवार को ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और आप देखकर ही पता लगा पा रहे होंगे कि कितनी टेस्टी ये सब्जी बनी होगी। देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसी ये सब्जी बनी है। तो बिना ज़्यादा देर किए जल्दी से आप इस रेसिपी को ट्राई करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले देख सकें। इसी तरह से अगर आप मुझसे कोई और नई रेसिपी भी जानना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं वो नई रेसिपी भी आप सभी के लिए ज़रूर ट्राई करूँगी। तो चलिए दोस्तों, आप इस स्वादिष्ट और सेहत से भरपूर कच्ची हल्दी की सब्जी का मजा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।